कर दोस्तों आपका स्वागता है आपके अपनी चैनल इस्टॉक्स इजिकेशन में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने जाने हैं फ्वेस्ट सोर्स सॉल्यूशन लिमिटेड अगर इस कंपनी की बात कर तो आज भी यह कंपनी डाउन बिर जाकर क्लोज हुआ है 170 रुपए के पास भी यह कंपनी क्लोज हुआ है कि अगर इस कंपनी के 52 विक हाई की बात कर तो 242 रुपए 85 पैसे का लेवल आपको देखने को मिलेगा तो ऐसे में क्या इस कंपनी को बाई करके चलना चाहिए या फिर जो लोग औल्लेडी बाई करके चलना है उन्हें क्या करना चाहिए long term के लिए हो या फिर short term के लिए हो सब कुछ बात करेंगे इस वीडियो में वीडियो में last तक बने रहे हैं कोई भी पार्ट मिस न करें और जिन लोग ने अभी तक इस चैनल को subscribe नहीं किया है वो लोग सबसे पहले इस चैनल को subscribe जरूर कर लें तो देखते हैं इस कंपनी का short term का चार्ट कैब कहता है दोस्तों इसमें हमने weekly चार्ट लगा रखा है जिससे जादा से जादा data को cover कर सकें तो अगर इसमें support level की बात करें तो 160 रूपय के पास का इस company का support level निकल कर आता है यानि कि जिन लोगों ने इस company में short term के लिए entry लिया है उन्हें अपना इस shop loss maintain करना चाहिए 160 रूपय पे और आगे के लिए continue करना चाहिए अगर यह company support लेकर bounce back करता है तो अच्छी बात है अगर यह support लेकर bounce back नहीं करता है और नीचे जाता है तो फिर आपको तूरंत exit कर देना चाहिए क्योंकि उसके बाद यह company 130 रुपय, 135 रुपय के पास तक जा सकता है तो ऐसे में जो लोग buy करने की mood में हैं वो लोग इस company को 130 रुपय के पास buy करके चल सकते हैं उस्तों company का background अच्छा है जो लोग long term के लिए buy कर रखे हैं चाहिए उपर price पे चाहिए down price पे वो continue करें बलकि panic न करें और जो लोग buy करने की सोच रहे हैं वो लोग सबसे पहले इस company का एक support level बन जाने दें उसके बाद buy करने की courses करें तो चलिए दोस्तों आज के लिए एकना ही वीडियो को like करें, share करें, subscribe करें thank you for watching this video